देखिए विरेंदर जाहता की मार्केट का सवाल है, देखिए मार्च एंड के वज़े से लास्ट वीक काफी प्रेशर था, वो प्रेशर इस आउट होता दिखाई दे रहा है, काफी सारे ब्रोकर जो क्योंकि बुक बंद होती है तो लिमिटेट पोजिशन ही ले पा रहे हैं और उसके कारण मार्केट में अक्टिविटी ऊपर की तरफ काफी जादा है, ओविसली बाइडन साब कल इंफ्रास्ट्रक्ट्चर पैकेज अन्वील करने वाले हैं, ऐसा रिपोर्ट्स सजेस्ट करती हैं, तो किस प्रकार का स्टिमिलस होगा, किस प्रकार का इंफ्रास्ट स्पेंडिंग होगा, वो देखने लायक है कितना अमेरिकन सरकार जो है बोरो करती है फेडरल डिजर्व से ये स्टिमिलस जब दे रही है, इंफ्रास्ट्रक्ट्चर पे स्पेंडिंग कर रही है, वो सब देखा जाएगा, ओविसली क्यूंकि रुपे में थोड़ी गिराव ट्रेड ले सकते हैं, स्ट्रॉंग डॉलर और जो फंड बाइंग है, आईटी स्टॉक्स में वो देखने लायक होगी, और इसलिए वहाँ उनको लगता है कि आईटी स्टॉक्स खास करके टेक भाहिंद्रा में ट्रेड लेना चाहिए, ओपन इंटर्स का अगर आप डेटा भी देख लें, तो सबसे बैतरीन यहाँ ओपन इंटर्स में एडिशन हुए, लॉंग साइट पे और एप्रिल सीरीज का ओपन इंटर्स आइट परसेंट से बढ़ा है, दूसरा स्टॉक जो है वो टाटा केमिकल है, देखिए जो सुईस कैनल का ब्लॉकेड था, और जिस से 40 रुपे का अप्मूव उनको लगता है, एप्रिल सीरीज में इस टॉक में आ सकता है, और ओपन इंटर्स भी अगर आप देखें, तो लगबग 4% का लॉंग एडिशन यहाँ देखने को मिला है, तो ठाटा केमिकल और साथी साथ टेक महिंदरा, दो अगर आप देखिए स्टॉक्स जहाँ पर रीरियस काफी बुलिश है, यतिन कुछ महरबानी मिट्कैप पर है? तो देखिए पिछले हफते हमने 2-3 दिन नहीं दिये थे मिट्कैप, आज जो मिट्कैप पर फोकस कर रहे हैं, डिलिंग रूम्स वो है ग्रीव्स कॉटन, देखिए यह कंपनी टे मिलने के लिए एक अच्छा प्ले है, डिलिंग रूम्स के रिसाब से, जहाँ आपको 20% का अफसाइट देखने को मिल सकता है, इन फैक कंपनी काफी सारे मोटर इंजिन्स पे काम कर रही है, इलेक्रिक साइट पे, जो कि वो बेच भी सके अलग से, क्योंकि ग्रीव्स कॉट इंजिन्स भी बनाती है, जो वो काफी दूसरे OEMs को बेचती है, और वैलिवेशन के लिए आज से केवल आट के सस्ते प्राइस टो अर्निंग मल्टेपल पे आपको एक डेट फ्री इलेक्रिक वेहिकल प्ले मिल रहा है, और इसलिए यहाँ डिलिंग रूम्स का मानना है, कि अगर आपको इलेक्रिक वेहिकल थीम के लिए अगर कोई शेर लेना है, तो वो ग्रीव्स कॉटन लेना है, जो कि डेट फ्री है और वैलिवेशन में भी काफी सस्ती कमपनी है। वहाँ पर भी आज बहुत बढ़िया मोमेंटम है, ग्रीव्स कॉटन की चर्चा आपको करते हुए दिख रहे हैं, यतिन जी यह बहुत ही फंडमेंटली स्टॉंग स्टॉक है, और पूरी EV थीम अगर आपको खेल नहीं है, तो मेरे ख्याल से ग्रीव्स कॉटन से बहतरीन क 2020 में यह आखरी पाइदान पे था, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत जबरतस्त है, दिन का उच्तम लेविल आपके सामने है, लगबग 214, क्या करना चाहिए श्रीकान जी, ITC के साथ? गुड़ापटर नून शेल जी, देखें वैसे आज FMCG स्टॉक्स में हमने काफी अच्छी तेजी देखी और इनफाक्ट FMCG इंडेक्स एक ऐसा इंडेक्स है कि जो अपने all-time high के काफी नजदीक है, याने आने वाले दिनों में शायद एक या दो दिन में हम ऐसा देख सक और जैसे कि आज के दिन में तेजी बनी है, अगर आप देखेंगे तो रिलाइंस, HDFC, HDFC Bank इतने भी इंडेक्स दिग्गर्स है वहाँ पे तेजी बनी है और इस साल की यह जो प्लोजिंग होती है, वो भी काफी इंपॉर्टन होती है, मुझे लगता है कि ITC आपने काफी अ 210 रुपे के स्टॉपलास के साथ ITC को करेंट लेवल से लॉंग किया जा सकता है, और टार्गेट्स रहेंगे 220 और 225 रुपे के चलिए ये आपके सामने फिलहाल ITC पर अणनीती है, विरेन जी मैं स्क्रीन पर लाता हूँ जिलेट इंडिया, 5792 का प्राइस आपके सामने स्क्रीन पर आया होगा, एशिन पेंट्स दिन के उच्टम लेवल पर चल रहा है, 2575 आपके सामने शांदार तेजी, कोल्गेट में आती हुए दिख रही है, 1570, तो पूरा का पूरा जो FMCG का स्पेस है, वो आपको वॉल्यूम, ओपन इंट्रेस्ट और प्राइस एड़ करता हुआ दिखेगा, और सबसे आगे आपको चलता हुआ दिख रहा है, हिंदुस्तान यूनिलीवर, 2406, विरेन जी, ITC अब 214.80, पूरा का पूरा ये जो डिफेंसिव बास्केट है ना, ये अपनी तरफ बहुत स्ट्रॉंग ओई खीच रहा है, मेरे स्कीन पर, अभी जो शाल जी ने जिकर के ना, FMCG में स्ट्रॉंग बाइंग है, वो हो रही है, सन फार्मा अब डे हाइपर, अब आप देखिए, सिपल डे हाइपर, लिउपीन डे हाइपर, एक जड़ा बायो कॉन लेका है, ये बायो कॉन भी डे हाइपर है, और बायो कॉन जो है, वो इस वक्त फिफ्टी डे एक्स्पोनेंशल मिंग एवरेज को काट के डे हाइपर कर रहा हुआ, राजश पालविया जी, इसका जो लास्ट ये वेरेज है, वो है 4.15 पे और वो है 100 डे एक्स्पोनेशल मिंग एवरेज, अब अगर ये 410 पर है, तो इसकी 420 की कॉल का प्रीम लिखा है, ये स्कीन पर प्लीज, चार्वेज की कॉल, अगर ये इस पूरे के पूरे क्लस्टर से निकलता है बाहर, तो साड़े ग्यारा ह बहुत अच्छे प्राइस है इस कॉल आप्शन के, I mean, 420 की कॉल साड़े ग्यारा पे हार्डली ट्रेट करती है, पालवे साथ, कोई टेक देंगे आपको इस पर, अगर ये 420, 23, 24 की टेजेक्टरी में चला गया, और इसमें एक और चीज धान दीजेगा, 420 के आसपास एक गै तो पिछले 1-5 महिने में, स्टॉक एक बेस फॉर्मेशन उर्रीडी इसमें हो चुका है, और अगर अगर देखें, आडेली सेटप के इसाफ से ब्रेकाउट भी हो चुका है। वीकली सेटप के इसाफ से भी देखें, तो पिछले 8-10 वीक का एक नेरो रेंज का आज हो चुका और अब स्टॉक उपर के लिए मूव होने के लिए रेडियो हो चुका है तो फोर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइफ का टार्गेट तो हमें यहां से इमिजेट लगता है तो यहां से करेंट लेवल से जो कॉल बाइ करनी है करीब आप चेपता रहें 420 की स्ट्राइक क अगर हम कॉल बाइ करें तो उसमें हमें लगता है कि जो टार्गेट आना चीए वह आना चीए करीब 18 रुपे से 20 रुपे के असपास करेंट लेवल से स्टॉप लॉस रख लें इसका करीब 8 रुपे के असपास तो 11 रुपे 50 पे से 60 पेसे के असपास अभी ट्रेट कर रही जा रिवरसल का ट्रेट बिल्कुल बनता हो दिखेगा आई टी सी जो अभी शेल जी ने मार्क किया अब 215 स्पार्ट याद रखेगा मैं स्पार्ट की बात कर रहा हूँ डे हाई पर आके ट्रेट करता हुआ और पूरा का पूरा FMCG बास्केट कंजम्शन जो थीम है वो बात ना हो संफार्मा की ऐसा हो नहीं सकता और जब संफार्मा की बात हो तो श्रीकांजी से बात नहीं सकता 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 है कैसे अपरोच करेंगा आप इसक वैसे अगर इसको इसके अगर डेली चार्ट को देखे तो वहाँ पे कापी अच्छा एक क्रेक्टिव पैटन कंप्लिक किया है और आज के दिन में जो एक रिवरसल पैटन बना है वो भी क्लिरल इंडिकेट कर रहा है कि इसमें एक ब्रेक आउट बाई भी लग चुका है अभ वापस एक बार ये स्टॉक 615-620 के एक मल्टिपल रिजिस्टन्स के काफी नजदिक जा सकता है और शायद आने वाले जिलों में अगर फार्मा में तेजी अगर ऐसी बरकरार रही तो हमें लगता है कि ये स्टॉक आउट परफॉर्म करेगा इसी वज़े से करेंट लेवल पर ब्रिचाइनिया और एलेंटी 1420 मैं इसलिए जानना चाहता हूं इनके बारे में क्योंकि अब आपको शायद 14900 स्क्रीन पर आता हुआ दिखेगा बचे हुए आदे घंटे में रंडीती सेट करवाते हैं राजेश पालविया साब से पहले एलेंटी इसकी चर्चा कम होत चाहती है 1420 दिन का उच्थम लेवन इस तरीके से मोमेंटम बना है बिलकुल यहां से स्टॉक का जो हमें टार्गेट लगता है वह आना चीह कभी 1460-1470 के आसपास तो बिलकुल इसमें पोजीशन बनानी चीह लॉंग साइड की क्योंकि यह स्टॉक में पिछले तीन दिनों से देखें तो एक रिवर्सल इसमें अल्रेडी हो चुका है स्टॉक में जो एक करेक्शन था वह कहीं न कहीं पूरा होते वे दिल लग रहा है तो 1460-1470 के इमिजेट टार्गेट के लिए बिलकुल बाई किया जा सकता है 1405 यह स्टॉप लॉस रखें और L&T को बिलकुल बाई करना चाहिए यहां, L&T को बाई करना चाहिए, स्ट्रॉंग है स्टॉक और दो बात याद रखेगा L&T बहुत अच्छा कर्व बनाके बाहर निकलता हुआ इसने अभी अभी जो लेवल चुआ है, तरिस एक्जेक्ली 50 डे एक्स्पोनेंशल में गेवरेज वो जो आप्शन अभी करीब 20 मिनट पहले हमने लिया था, वो 41.10 पर टेट करता हुआ और बायो कौन का आप्शन हो गया है, अब 12 रुपए यह आप्शन में अच्छा मूव आता हुआ अब बात करते हैं आज के कन्विक्शन ट्रेट्स को लेकर और कन्विक्शन की जब बात आती है तो भसीन साब के कन्विक्शन की आपको वाकिए कर आप देखें तीन बज़े याद आती होगी और हम आज साथ जोड़ चुके हैं अब भसीन साब साथ नवश्कार काईकर में स्वागत है अच्छा स्ट्रॉंग पुलबेक और आज की बड़ी बात जानते हैं सर यही थी कि आज यूएस हील्ड को देखिए 1.76 की टेजिक्टरी में आने के बाद दे मार्केट ये बहुत स्ट्रॉंग कॉन्फिदेंस दिखा रहा है IT, Pharma और FMCG काफ़ स्ट्रॉंग डिलिवरी दे रहे हैं सर आपके अप्रोच और आज के दो कन्विक्शन ट्रेट सर तो देखिए वालिटिलिटी आपको कितनी वारी आएगी लास्ट मन्त आपने कह दिया येल्ड बढ़े थे तो FYS selling थी और जो भी था अब रोज रोज थोड़ी शेर आएगा अगर आपके पास अगर येल्ड बढ़ने हैं तो यहाँ पर ग्रोथ आ रही है globally भी ग्रोथ आ रही है, cost of money is low I was just hearing on the TV, I didn't fully hear but India could be a part the bond yield could be a part of the FTSE bond market which is a very big positive, उसका मतलब जो corporates money raise करते हैं उनको lower cost of money मिलेगी so you have to take this with a pinch of salt that everything cannot be one way and everything cannot be played also double, 2 यह तीन वारी so I am very very, जैसे आपको कहा मुझे दखता है, इसभते अगले अपर नहीं तो शहीद इसभते ही 15,000 तो आएगा आएगा उसके उपर देखेंगे और पांच तारीक से बजार में बहुत अच्छी आपको strength दिखेगी जो आज आज आपको दिख रही है और आज की strength जो हाई है, it's more on IT and metals I think banks will follow suit because corporate results इस quarter में विंदर may be the best we have seen in the last 12 quarters दो conviction fixes और दोनो PSU's हैं और दोनो must have in portfolios हैं यह यहां से चलके ही चलेंगे और पहला है BEL, 24-24 में लीजिए 27 का stop loss, 145 का target unquestionably the biggest gainer of manufacturing in India and on the defense side और दूसरा है कि आप cement maintenance strength देख रहे हैं coal India will come out with record numbers both on dispatch, both on volume and on the merchant power 153-133 में लीजिए, 28 रुमें का stop loss, 143 to 145 का target okay, coal India 131 का अगर आप देखे तो यहां पे के zone में treat करता हूँ वसीन साब के दोनों call screen पे लिखाईएगा अच्छा करते हैं, BEL तो इस वक्त की theme वसीन साब मान के चल रहे हैं पेसू, अच्छा सर एक take और दीजेगा, IT का यह behavior बहुत strong है और साथी साथ IT अपने आपको कर आप देखें अपरेल के first week में line up करता है earnings के हिसाब से बाइंग शूरू हो जाती है सर, IT में आपका अभी इस वक्त में अगर पूछूँ तो दो स्टॉक्स कौन से आप prefer करेंगे सर, HCL Tech और TCS TCS 3500 रुपे जाएगा result पे और HCL Tech 1200 रुपे तो 1200 का लक्षे बिलकुल अडिग है HCL Tech पर भसीन साब जब अच्छा समय आता है HCL Tech का तब भी आपको यह बात बताते हैं और जब बुरा समय आता है HCL Tech का डिप में आपको खरीदारी आती हुए दिखती है तो HCL Tech पर वो बहुत जबरदस्त महर लगाते हैं लॉंग साइट पर फिलाल आपके सामने अगर आप HCL Tech का प्राइस देखें तो वो चार डिजिट में आही चुका है और आज बहुत जबरदस्त कि हाँ पर मोमेंटम आपने देखा क्योंकि रुपिया कमजोर और उसके बाद पूरा का पूरा Tech Space बढ़िया तरीके से चलता हुए चलिए फिलाल आपके सामने स्क्रीन पर तीन बच चुके हैं निफ्टी 325 अंग उपर 14 832 बैंक निफ्टी 540 अंग उपर 33 806 शुरू करते हैं प्रक्रिया BTST Trades की और जुड़ेंगे सबसे पहले चंदन तपड़िया साब से चंदन जी क्या रणनी थी कल के सत्र के लिए आज की तेजी तो तीन सेंचुरी लगती हुई दिखी रही हैं आपके सामने निफ्टी पर सबसे अच्छा रणनी तो होगा कि 14 900 के आप कोल ले जाए वो 8085 के असपास चल रहे हैं और यहां पे लगवगी 145 शालिस तक के मुमेंट दिखेंगे तो मेरे साब से 14 900 की कोल में आपे ट्रेड लेना चीए उसके लाबा कोन कोर मेरे एक फोकस में है काउटर अलगी अभी इसलिए 57 मिल्टे में उपर की लेवल से करेक्ट हुआ है और यह ब्रेकाउट है जो ओपन इंट्रेस एडिशन के साथ हुआ है लगवग 24 दिनों का कंस्टोलेशन ब्रेकाउट हुआ है 400 के स्टोलों से लेना चीए 425 के टागेट यह बायो कॉन में शांदार तेजी आप शुरुवाती सत्र से ही देख रहे हैं फिलहाल जो आपके सामने स्क्रीन पर है प्राइस मैंने 409 रुपे देखा था जी हां 408 सत्र और पूरी कोशिश कर रहा है यह कि अपने 200 DMA को क्रॉस करें जो की 420 रुपे है श्रीकान चोहान साब से भी जुड़ेंगे चोहान साब शुरुवाती सत्र में यहां पर बायो कॉन पर एक BTST कॉल आती होई दिख रही है कौन सा सेक्टर और कौन सा स्टॉक आपको पसंद आएगा लॉंग साइट पर अगर आज के दिन में देखे तो काफी सारे यानि की हर एक सेक्टर में अमने तेजी देखी है और हर एक सेक्टर में कोई नो कोई दिग्दस ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है अब मुझे लगता है कि अगर थोड़ा सा अगर में पी है कि पेसे स्टॉक्स में अच्छी तेजी बन रही है तो वहां पे अगर आप देखे तो मुझे लगता है कि भारत पेटोलियम पे आपके फोकस कीजिए भारत पेटोलियम अभी 430 के करीब टेड कर रहा है और अगर आप इसके एक लॉंग टरम चार्ट को देखते हो तो हम कि अच्छे यानि की 420 रुपे की स्टॉप लॉस के साथ इसे बाइक किया जा सकता है अच्छा रिस्रिवार्ड रेश्यो है और टार्गेट से लगता है 445 ते लेकर 455 रुपे तक का तो भारत पेटोलियम को करेंट लेवल से बीटी एस्ट के बैसे से बाइक किया सकता है कि अच्छे का तॉप कंविक्शन ट्रेड और बीटी एस्टी ट्रेड जी मेरा जो कंविक्शन ट्रेड है वो इटीसी में है और इटीसी के फूचर्स में हम 213 के नीचे अगर ऐसे लगा के पोजिशन बनाये तो इसमें उपर वाली साइट बहुत सारी स्पेस है तो दो ती टागेट्स लगाएंगे हम 217, 224, 227 यह तीन टागेट्स के लिए 213 के नीचे ऐसा लगा के आई टीसी के फूचर्स में पोजिशन बनाये जासकती है ओके आई टीसी फूचर्स अब डे हाई पर आके ट्रेड करते हुए आपके स्कीन पर आद बेखें तो स्पोट 215.70 पर तिन के सरवोच तरों पर आया राजेश पाल्विया जी आपका टॉप कंविशन ट्रेड जो कि आप कर के रहे करेंगे तो देखें दो सेक्टर जो कि आज काफी अच्छे बाइंग इंट्रेस दिखा रहे हैं वो एक आई-टी और फार्मा है तो मेरा आई-टी से जो रहेगा वो ल्टी टी एस ल्टी टेक्नोलोजी सर्विसेस यह स्टॉक में मुझे लगता है कि यहां से बाइ करना ची बिकॉज अगर अब इसका सेट अप देखें तो इस टॉक एक करेक्टिव मूँ में था टाउन स्लोपिंग चैनल में यह मूँ कर रहा था और इसका आज ब्रेक इसमें बने हैं हमें लगता है कि आप यहां से यह स्टॉक को बाइ करना चाहिए 2634 के आसपास अभी 35 के फ्यूचर ट्रेड करें इसमें स्टॉप लॉस रखे 2602 का और टार्गेट जो आना ची इसमें वो करीब आना ची 2680 से लेके 2650 तक के तो ल्टी टी टी एस यहां से बा और लगती हुई देख रही है माइंट ट्री में आपको 2100 रुपे की कॉल खरीदवाए गई थी जब प्राइस था लगबग 2075 अब प्राइस है 2122 डेकर आईए माइंट ट्री की आपके सामने जो कॉल थी फिलहाल 2100 रुपे की देखते हैं क्या प्राइस आक्शन आपको व अर्द विराम यहां पर लगा रहे हैं बीटी स्टी कॉल पर क्योंकि बहुत जबर्दस तेजी आपके सामने स्क्रीन पर आती हुई क्या प्राइस है आपके सामने फिलहाल डेक्ट साब बताएए माइंट ट्री की 2100 रुपे की कॉल का 113 का प्राइस है और चंदन जी इसको पर सजेस्ट किया क्योंकि आपे ओपन इंट्रेस लगबग 20% के आसपास बढ़ा हुआ है टेक्निक लिए आप देखो के 2040-50 का एक जो मेजल हर्डल होता था आज ओपनिंग में इस काउंटर निकाला है उसके बाद में बड़ी मोमेंटम है माकेर क्लोज हो रहा है अदरव 2100 की कोल है मेरे साफ से उस कोल को केरी रख सकते हो 115 रूपे के आसपास शलरी है और जो 90 रूपी के आसपास का जो बाइंड जोन था उसका ट्रेलिंग लगा सकते हो उपर में 132 से 115 लिस तक का प्रीमियूम इस 2100 की माइंटर की कोल में बन सकता है चलिए फ्रेश रिकॉर्ड हाई आपको लगती हुई दिख रही है माइंड फ्री पर और 2100 कॉल अब इंद मनी आती हुई तो यहाँ पर आपको मुमेंटम बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ता हुआ दिख सकता है 135 का लक्शे जुरते हैं प्रकाश गावा साब से सबसे प बहुत इंपोर्टन लेवल है करीव 71 का जब तो कि इसके उपर है तब तब ठीक है एक बार एक क्लोस 76 के उपर दे देगा फिर तो एक बहुत अच्छी रफ्तार पकड़ेगा फिर कर एक 85-90 भी देखने को मिने का आते तो रही बार कल के लिए स्टॉक मिटीस्टी वो है र आप से 2100 का जोन है वहां तक जाने की समभावना है रलाइंस प्रकाश गावाजी की कॉल होगी कल के लिए 2100 रुपे कलक्ष है 210 का स्टॉप लॉस है दिगज स्टॉक पे अगर आप देखिए उनका व्यू है असित आप कल के लिए क्या ट्रीट केरी करेंगे और उसकी थीम क्या होगी इजक्ली श्पेस कौन सा होगा विरेंजी मैं माइन ट्री में काफी बुलिश हूँ I still think I'll go heavily long in mind tree but everybody has to follow the leaks reward kind of thing. मैं EU Finance Bank में जाना चाहूँ का लॉंग which is currently around 1270 1265 range with a stop loss of 1255 for a target of 1300 इसमे price action 20 EMA को पर move करने के बाद काफी aggressively a move कर रहा है and I'm looking at the OI which has gone up by 60% I don't know what is the undercurrent I'm using this but OI addition has been the maximum in the bank nifty pack and yeah so EU Finance Bank can go for BTST ओके आप EU Small Finance Bank को अगर आप देखें पिक करेंगे और अच्छा करता वाई स्टॉक निफ्टी बैंक में अगर आप देखें तो HDFC Bank 1552 क्या mind blowing को अगर आप देखें क्लोजिंग दी है इसने और साथ ही साथ एक बर आप UPL लेके आई ये 631 डे हाई पर आज ये chemical space से हमारा सु देखें कर आप देखें की ट्रिजिक्टरी में है 630 की कॉल हमने पकड़ी थी और वह भी डियाई पर है कैदी करिए हमें इस प्रकार की स्ट्रेंथ को L&T अभी अब देखें हमने जो पिक किया था वो 1431 पे उसका option भी अब grip में आ चुका है L&T की प्लीज 1440 की call option का premium screen पर रखेगा हमने करीब 3730 पर उस option को पिक किया था L&T के 1440 कल के लिए carry करिएगा क्योंकि logic ये है कि ये 50 day exponential win average पर exactly राद देखें अब क्या चाहेंगे आप लेना चाहेंगे आप मैयरेश आपने अपने आपको mute कर दिया है प्लीज unmute करिए और फिर अपनी बात दुबारा से कहिए एक बार प्लीज सॉरी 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 दल्ती होगी नहीं तो chemical से तरह काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि जो सुएस कनल का ब्लॉकिज नावा पे अपने एंड केमिकल और केमिकल प्राड़क्स के प्राइस में सप्लाइड इस्रप्शन जो पहले से था उसे और तूल पकड़ा है मेरा दूसरा यही स्पेस में हो है कुजरा थे भी केमिकल्स है मुझे लगता है सेकंड अर्चेस प्लेर है सोडा अच्छ बिस्निस में 25 पर सेंट का मार्केट शेर है क्यूत्री के नंबर विरुजी गजब के थे तो इन और काइनी केमिस केमिस्ट्री आइटिंगिस और टे केमिस्ट्री की बिस्निस की अपकासिटी उटलाइजेशन है को 25 पर सेंट की और जो मार्जिंग जायते हो 28 प्रदेशत पर आयते हैं अगेन इतिंग डेट इक्विटी के सबसे 0.33 टाइम्स, ROC इस 15 पर सेंट, ROE इस 12-13 पर सेंट और जो कैशलो इंप्रूमेंट मुझे द देख रही है एक टेक्स्टाइल सपोर्टिंग जो आपका टॉप कंविक्शन ट्रेड होगा इसको देखिए मेरेशी जब टिपड़ी करते हैं तो यह सिर्फ बीटी सिर्ट नहीं होता है यह लॉजिक का कुछ समय तक सस्टेन करता है इसको पोजिशनली करिए आई एक पू आपने तो भी ध्यान दीजेगा उसमें कॉल्स आपके स्कीन पे हैं इसमें प्रकाश सर्थ ने रिलाइंस पे दाव लगाया है टागेट 200 का है कौन कौर कंटेनर कौर पर अगर आप देखिए तो यहाँ पे 620 के टागेट के लिए चंदनन ने पिक किया है उसके बाद आग के लिए और अभी असेतने कुछ दिर पहले ही एयू स्मॉल फिनेंस बैंक को गराब देखिए तो एड किया 1300 का यहाँ पर टार्गेट रखा गया है चलिए यह रंड नीती आपके सामने बीटी एस्टी ट्रेट्स के रूप में आती हुए दिख रही है विरें जी तीन बच आप 1130 रुपे की तेजी देख रहे हैं 50,130 बैंक निफ्टी आपके सामने 500 अंग कूपर चल रहा है 33,868 के आसपास जुड़ते हैं राजेश पालविया साब से राजेश जी बैंक निफ्टी के जो कॉंस्टिट्वेंट्स हैं खासकर HDFC बैंक और ICICI बैंक दिन के उच्ट आपको लेनी हो इस हफते की विकली एक्सपाइरी में बैंक निफ्टी पर तो कौन सी कॉल आप पसंद करेंगे तो शायल जी देखे HDFC बैंक की हमारी चोईस होगी शो की ओपनिंग में भी HDFC बैंक पर भाई करने की सला दीती है और अभी भी उसी ट्रेट को कैरी करने की सला करें तो 1540 के आसपास का स्ट्रॉप लॉस रखें टार्गेट जो होंगे इसके वह होंगे 15901620 यह दो टार्गेट हमें लगता है HDFC बैंक में इस वीक में आते वे दिखना चाहिए और हमें लगता है कि HDFC ही यहां से एक लीडर्शिप लेगा बैंक निफ्टी को यहां से फ रेंज ये के तुरू एक लॉंग कॉल जेनरेट करी थी और अब 1560 का प्राइस आपके सामने बजार बंद होने में सिर्फ 14 मिनट है और एक इंट्रिस्टिंग बात यह हुई है कि जो निफ्टी का फ्यूचर्स प्रीमियम है जो की 100 पोइंट पहले था अब मात्र 70 है देखते हैं बचे हुए 13 मिनट में किस तरीके से यहां पर आपको तेजी या मंदी आती हुई दिखती है कैश काउंटर्स चहकते हुए मेरे सामने जे के सिमेंट दिन के उच्टम लेविल पर 3910 आपको बहुत बढ़िया मॉव्मेंट एंबी सी में आता हुआ दिखेगा एफ एनो में और यहां पर बसीन साब की पसंद भारत इलेक्ट्रोनिक्स आपको दिन के उच्टम लेविल के आस उपास बंद होता हुआ दिखेगा 126 नबे विरेंजी